हेलो गाइस, आज हम बात करते हैं Elcid syrup के बारे में, जो कि एक एंटासिड और anti flatulence syrup है। यह टोटली Ayurvedic syrup है और फास्ट एक्टिंग सिरप है, जो हार्ट बर्न में, एसिडिटी में या खट्टी डकारों में काफ़ी जल्दी इफेक्ट करता है। अगर इसके इंग्रेडिएंट की बात करते हैं तो इसमें Amla है 100 mg, Haritaki है 50 mg, Ginger है 50 mg, Chitrak है 40 mg, Pippali है 30 mg, Agar Agar है 50 mg, Nisoth है 50 mg, Saunf है 50 mg, Baheda है 50 mg और Mulethi है 50 mg। अगर हम इंडिकेशन की बात करते हैं तो एसिडिटी और हार्ट बर्न में ये यूज होता है, क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन में यूज होता है, ये appetite को बढ़ाता है और digestion को हेल्थी बनाता है। ये अपच में और अरुचि में भी उपयोग होता है। इसके अलावा गैस में या जो पेट फूल जाता है उसमें भी इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। अगर हम इसके इंग्रेडिएंट्स को डिटेल में बात करते हैं तो अगर हम Amla की बात करते हैं तो Amla में बहुत अच्छी न्यूट्रलाइजिंग स्टमक एसिड को न्यूट्रलाइज करने की प्रॉपर्टी होती है, क्योंकि ये अल्कलाइन नेचर में होता है। इसके अलावा ये स्टमक का जो अल्सर होता है उसको हील करने में या उसको प्रिवेंट करने में भी काफ़ी यूजफुल होता है। इसकी जो antioxidant property होती है यह उसके कारण होता है। इसके अलावा इसमें antidiarrheal property भी होती है, ये muscle spasm को भी प्रिवेंट कर सकता है और जो stomach discomfort होती है उसकी ट्रीटमेंट के लिए भी यूज किया जाता है। अगर हम Harad की बात करते हैं तो ये अपच में और गैस से रिलेटेड प्रॉब्लम्स में काफ़ी इफेक्टिव होता है और जो इसकी ये एफिकेसी होती है ये इसके hot नेचर के कारण, इसके appetizer, digestion और वात, पित्त और कफ के balancing property की वजह से होती है। इसके अलावा ये पेट फूलने में या dysentery कंडीशन में भी काफ़ी यूजफुल होता है। अल्सर में भी इसका काफ़ी अच्छा उपयोग होता है। अगर हम Ginger की बात करते हैं तो ये काफ़ी डिजीज में यूज होता है। ये हमारे appetite को बढ़ाता है और digestive property होती है इसमें, जिसकी वजह से ये हमारे भोजन को पचने में मदद करता है। इसके अलावा Ginger की और भी बहुत सारी प्रॉपर्टी होती है। ये हार्ट डिजीज में उपयोग होता है, स्टमक से रिलेटेड, गैस से रिलेटेड, फाइल्स में, कॉन्स्टिपेशन में और पेट फूलने जैसी बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है। Chitrak की बात करते हैं तो ये एक बहुत शक्तिशाली डाइजेस्टिव स्टिमुलेंट होता है। अगर हम ट्रेडिशनली इसकी बात करते हैं तो ये अपच में, कॉन्स्टिपेशन में, पेट फूलने में या पेट दर्द में इसका उपयोग होता है। Piper longum अगर Pippali की बात करते हैं तो स्टमक से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम्स होती है उनमें इसका काफ़ी उपयोग होता है। अगर हम इसको Chitrak के साथ यूज करते हैं तो ये रामबाण सिद्ध होता है स्टमक से रिलेटेड डिसऑर्डर्स में और अपच में भी ये काफ़ी बेनिफिशियल ही होता है। Agar Agar की अगर बात करते हैं तो ये एक जेल लाइक सब्सटेंस बनाता है, जिसकी वजह से इंटेस्टाइन को स्टिमुलेट करता है और बॉल की मूवमेंट को बढ़ाता है, जिससे ये डाइजेस्टिव ट्रैक को क्लियर करने में मदद करता है। Nisoth की बात करते हैं तो ये स्टमक डिजीज में काफ़ी उपयोगी है। ये हार्ट बर्न में उपयोग होता है, indigestion में, ब्लीचिंग में, या फिर जो पेट फूल जाता है उसमें काफ़ी अच्छी उपयोग होता है इसका। इसके अलावा इसमें परगेटिव प्रॉपर्टी होती है जिसकी वजह से ये कॉन्स्टिपेशन में काफ़ी उपयोग होता है और डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को क्लीन रखने में मदद करता है। अगर हम Saunf की बात करते हैं तो Saunf में एक ऑयल पाया जाता है जो हमारे digestion में मदद करता है और जो पेट में सूजी सूजन हो जाती है उसमें काफ़ी इफ़ेक्ट है इसका। ये स्टमक की जो लाइनिंग है उसको कामनेस देता है और बर्निंग सेंसेशन में एसिडिटी के दौरान काफ़ी रिलीफ प्रदान करता है। अगर हम Baheda की बात करते हैं तो Baheda त्रिफला का एक मेन कंपोनेंट होता है जो एसिडिटी में और कॉन्स्टिपेशन में काफ़ी अच्छी तरह यूज किया जाता है। इसके अलावा Baheda में विटामिन सी होता है, प्रोटीन होता है, मिनरल्स होते हैं जैसे potassium, selenium, magnesium, iron, copper. इसके अलावा इसमें एंटी माइक्रोबियल, anti spasmodic और antidiarrheal property भी होती है। अगर हम Mulethi की बात करते हैं तो जो गैस से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम्स होती है या जो पेट फूल जाता है उनमें इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट होता है। इसके अलावा इंटेस्टाइनल पेन में या इन्फ्लेमेशन में भी ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट शो करता है।